Hi students, I am Deepak Rajoria, welcome to my channel Focus Classes. Students, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग सॉल्व करेंगे Exercise 8.1 से क्वेश्चन नंबर 4। इसमें दिए है हम लोगों को given 15 cot A equal to 8, then find sin A and sec A। तो क्वेश्चन में हम लोगों को 15 cot A की वैल्यू दे रखी है जो कि कितनी है, 8 है। तब हम लोगों को sin A और sec A की वैल्यूज फाइंड करनी है। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग गिवन कंडीशन से। तो क्या दिया है हम लोगों को, 15 cot A equal to 8। अब हम लोग 15 को ट्रांसपोज कर देते हैं और तब इसको लिख सकते हैं cot A equal to 8 upon 15, या फिर इसी चीज़ को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं cot A equal to, अब cot कौन सी दो साइड्स का रेशियो होता है एक राइट ट्रायंगल में, ये होता है बेस और परपेंडिकुलर का। So cot A equal to base upon perpendicular and this equal to 8 upon 15। ठीक है, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, एक राइट ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ हम लोगों ने एक राइट ट्रायंगल बना लिया। अब क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा है, एंगल ए लिखा है ना, तो इस राइट ट्रायंगल में ये तो 90 डिग्री है और ये दो एक्यूट एंगल्स हैं, तो हम लोग इन दोनों एक्यूट एंगल्स में से किसी को भी ए नेम दे देते हैं। चलिए इसको दे देते हैं। तो ये हम लोगों के लिए क्या है, एंगल ए। ठीक, इसको मान लेते हैं तब बी और इसको सी कंसीडर कर लिया। तो ए बी सी अब क्या है, एक राइट ट्रायंगल है, जहां राइट एंगल कहां पर है, बी पर है। और ये ट्रायंगल हम लोगों ने एक कंडीशन के साथ में बनाया है कि cot A की वैल्यू कितनी है, 8 अपॉन 15 है। ठीक है, इस पॉइंट को मेंशन कर देते हैं। So we construct a right triangle ABC right angled at B such that cot A equal to 8 upon 15। ठीक है, so cot A क्या होता है, बेस और परपेंडिकुलर का रेशियो होता है जो कि कितना है, 8 upon 15 है। ठीक है, तो बेस के सामने क्या नंबर है, 8 है। और जब हम लोग एंगल ए की बात कर रहे हैं तो एंगल के साथ में जो जुड़ी हुई साइड है वही क्या होगी, बेस होगी। ठीक है, तो बेस हम लोगों के लिए क्या है, ए बी। तो हम लोग यहाँ पर लेट कर लेते हैं क्योंकि बेस के सामने क्या नंबर है, 8, और यहाँ पे बेस क्या है, इस एंगल के अकॉर्डिंग ए बी है। तो let A B equal to eight K, correct. और फिर क्या है, परपेंडिकुलर, और इसके सामने नंबर क्या है, 15। तो परपेंडिकुलर, जब एंगल ए है तो परपेंडिकुलर क्या होगा, बी सी, तो ये परपेंडिकुलर है। ठीक, तो परपेंडिकुलर बी सी कितना कंसिडर कर लिया, 15 है तो 15 के कंसिडर कर लिया। अब हम लोगों के पास इस राइट ट्रायंगल की दो साइड्स हैं, एक तो ए बी कितना है, 8 के, तो ये तो चलिए 8 के हो गई, और बी सी कितना है, 15 के, तो बी सी है 15 के, और ये 90 डिग्री का एंगल है तो इसके सामने वाली साइड क्या है अपने आप में, हाइपोटेनियस। अब राइट ट्रायंगल की दो साइड्स हम लोगों के पास में है, तीसरी साइड हम लोग फाइंड कर सकते हैं बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम कर लेते हैं। So now using पाइथागोरस थ्योरम। ठीक है, तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है कि 90 डिग्री के अपोजिट साइड यानी कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर, हाइपोटेनियस क्या है ए सी, तो ए सी का स्क्वायर, बाकी की जो दो साइड्स होती हैं इनके स्क्वायर्स के सम के इक्वल होता है। ठीक है, तो A B square plus B C square, ठीक है, दिस इक्वल टू, अब देखो ए बी की वैल्यू कितनी है 8 के ना, सो 8 के पुट किया इसका स्क्वायर, बी सी, बी सी कितना है ये है 15 के, तो यहाँ पे रखिए 15 के और इसका स्क्वायर, 8 के का स्क्वायर किया तो ये हो गया 64 के स्क्वायर, 15 के का स्क्वायर करेंगे तो ये बन जाएगा 225 के स्क्वायर, दोनों को प्लस कर देंगे तो ये हो गया 289 के स्क्वायर, जो कि किसकी वैल्यू है ए सी स्क्वायर की। बट हमें क्या चाहिए ए सी, तो ए सी स्क्वायर का जस्ट क्या करें स्क्वायर रूट लें, मीन्स दोनों साइड्स का स्क्वायर रूट ले लें। तो इधर का स्क्वायर रूट लेंगे तो ये हो गया ए सी, इधर का स्क्वायर रूट लेंगे तो ये हो गया 17 के। ठीक है, तो ए सी की वैल्यू हम लोगों ने फाइंड कर ली जो कि कितनी है 17 के। अब हम लोगों के पास में ये साइड भी है और ये कितनी है 17 के। निकालना क्या है हम लोगों को, sin A की वैल्यू निकालनी है। Therefore sine A equal to, अब साइन कौन सी दो साइड्स का रेशियो होता है, ये होता है परपेंडिकुलर और hypotenuse, means perpendicular upon hypotenuse, and this equal to, जब एंगल ए है तो परपेंडिकुलर क्या है बी सी और हाइपोटेनियस है ए सी। अब बी सी की वैल्यू कितनी है ये है 15 के, तो यहाँ पे रखिए 15 के अपॉन ए सी क्या है 17 के। अब देखो के से के कैंसिल हो गया तो कितना आ गया 15 अपॉन 17, और इस तरीके से हम लोगों का पहला आंसर आ जाता है। ठीक है, और किसकी वैल्यू निकालनी है sec A की, so sec A equal to, अब सेक कौन सी दो साइड्स का रेशियो होता है, ये होता है हाइपोटेनियस और बेस का। हाइपोटेनियस क्या है ए सी और इस एंगल के लिए बेस क्या है ए बी। अब ए सी की लेंथ कितनी है 17 के है, रख देते हैं। ए बी की लेंथ कितनी है ये 8 के है, इसको भी रख देते हैं। के से के कैंसिल तो कितना आ गया 17 अपॉन 8, और ये हम लोगों का इस तरीके से दूसरा आंसर। ठीक है, so I hope students question आपको समझ आ गया होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बाकी के क्वेश्चंस के लिए आप मेरी प्लेलिस्ट में चले जाइए। इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हैं। फिर से आता हूँ एक नए क्वेश्चन एक नए कॉन्सेप्ट के साथ में। Till then keep learning and thank you for watching this video.